वीवो दोस्तों वाई सीरीज में एक नया 5G smartphone को मलेशिया में लॉन्च करने वाला है, vivo Y76 5G को। आज दोस्तों इस स्मार्टफोन को Official launch date सामने आ चुका है, इसी महीने 23 नवंबर को मलेशिया में लॉन्च होने वाला है। उसके बाद दोस्तों आपको इंडिया में भी देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में बात कर लेते हैं Vivo Y76 5G smartphone के डिटेल्स Specification के बारे में, क्या कुछ आपको features मिलने वाला है इंडिया में, किस price पे और कब तक यह स्मार्टफोन लॉन्च हो सकता है, ये सारी चीजों पे आगे आपके साथ वीडियो में बात करने वाला हूं। लेकिन उससे पहले दोस्तों चैनल पर अगर आप पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आ रहा है दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कर दिएगा। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं डिजाइन के बारे में। तो Vivo Y76 5G smartphone का जो डिजाइन है दोस्तों आपको कुछ इस तरीके का मिलने वाला है। प्लास्टिक बॉडी के साथ आएगा, ग्लॉसी बैक आपको देखने को मिलेगा। राइट साइड में दोस्तों आपको पावर बटन दिया गया और इसी में दोस्तों आपको एक साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट इंक्लूड किया गया है। बॉटम साइड में दोस्तों आपको थ्री पॉइंट फाइव जैक दिया गया है, जी आपको थ्री पॉइंट फाइव जैक दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों आपको रियर साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया, एक लेडी फ्लैश लाइट आपको दिया गया है। फ्रंट साइड में दोस्तों वाटर ड्रॉप नॉच डिजाइन के साथ आता है। और अब दोस्तों बात कर लेते हैं स्पेक्स के बारे में। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों प्रोसेसर से। तो परफॉर्मेंस के लिए दोस्तों आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 700 के साथ आने वाला है। जी हाँ, ये जो प्रोसेसर है दोस्तों 7 नैनोमीटर पे आता है, 5G को सपोर्ट करता है। एक वेरिएंट आपको देखने को मिलेगा एट जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज। इसके अलावा आपको up to four G B virtual RAM का ऑप्शन मिलने वाला है। सॉफ्टवेयर के बारे में बात करें तो दोस्तों out of the box Android 11 के साथ आएगा, जहां पर आपको कस्टमाइज किया जाएगा फनटच ओएस के साथ। इसके अलावा दोस्तों बात कर लेते हैं बैटरी के बारे में। तो आपको चार हज़ार एक सौ एम एच का मिलने वाला है, 44 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ आएगा और बॉक्स में आपको 44 वाट का चार्जर मिल जाएगा। और अब दोस्तों बात कर लेते हैं कैमरा के बारे में। तो रियर साइड में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखिए, क्लियरिटी फ्लैश लाइट आपको दिया गया है। जो प्राइमरी सेंसर है दोस्तों आपको 50 मेगापिक्सल का मिलने वाला है। बाकी के जो दो सेंसर है दोस्तों 2 मेगापिक्सल का माइक्रो, 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर मिल जाएगा। जहां पर बात करूं दोस्तों सेल्फी कैमरा के बारे में, तो फ्रंट साइड में वाटर ड्रॉप नॉच में आपको 16 मेगापिक्सल का मिलने वाला है। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं display के बारे में। तो आपको 6.58 इंच का आपको एक आईपीएस एलसीडी display मिलने वाला है with full HD plus resolution के साथ आएगा। जहां दोस्तों आईपीएस display होगा और 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का आपको सपोर्ट मिलने वाला है, हायर रिफ्रेश रेट का आपको सपोर्ट नहीं मिलेगा। सेम दोस्तों वाटर ड्रॉप नॉच डिजाइन के साथ आने वाला है। वैसे फ्रंट साइड में कौन सा प्रोटेक्शन यूज किया जाएगा इसके बारे में मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। सिक्योरिटी के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों, तो आपको फेस अनलॉक का features मिल जाएगा और यहाँ पर दोस्तों आपको एक साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट दिया गया है। जहाँ दोस्तों रेंडर्स इमेज में कंफर्म हो चुका है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट आपको मिलने वाला है। और अब फाइनल दोस्तों बात कर लेते हैं price और India launch date के बारे में। तो Vivo Y76 5G smartphone को मलेशिया में एक वेरिएंट में लॉन्च किया जाएगा। एट जी बी रैम, एक सौ GB internal storage. Price के बारे में वैसे दोस्तों कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन मुझे लगता है दोस्तों कि मलेशिया में अराउंड बाईस हज़ार रुपये के आसपास में लॉन्च हो सकता है, लेकिन इंडिया में जब भी आएगा दोस्तों तो सत्रह और अठारह हज़ार रुपये के आसपास में प्राइस होगा। बाकी आपको क्या लगता है दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Launch date के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों, तो जैसा कि मैंने आपको वीडियो का स्टार्टिंग में बता दिया है, इसी महीने 23 नवंबर को मलेशिया में लॉन्च होने वाला है, वीवो ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है। इंडिया में वैसे दोस्तों कब तक लॉन्च होगा इसके बारे में दोस्तों अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, बट मुझे लगता है दोस्तों कि 2022 के स्टार्टिंग वगैरह में इंडिया में देखने को आपको मिल सकता है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।